हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं nothing impossible YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET Geography में भू आकृति विज्ञान से पेंक के अपरदन चक्र के मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। जो पेंक का अपरदन चक्र की संकल्पना है उसके बारे में पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने डेविस के अपरदन चक्र के मॉडल को पूरा डिटेल में डिस्कस किया था। मैंने उसमें ग्राफ के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया था। उसी प्रकार से आज के इस वीडियो में भी मैं ग्राफ के माध्यम से आपको पूरा डिटेल में समझाने का प्रयास करूंगा। तो आप वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखें ताकि जो कुछ भी इसमें बताया जाए आप सभी को वो आसानी के साथ आपको समझ में आ जाए। एक बात मैं स्टार्टिंग में कहना चाह रहा हूँ, अगर वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी या मन में कोई भी डाउट या क्वेश्चन उठता है तो आप कमेंट बॉक्स में निसंकोच पूछ सकते हैं। प्रश्न पूछिए, मैं जवाब देने का पूरी तरह से प्रयास करूंगा। प्रश्न बहुत कम लोग पूछते हैं, लेकिन जो भी पूछते हैं मैं उनका जवाब ज़रूर देता हूं। तो आप भी पूछ सकते हैं और जिस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो भी टॉपिक आप मेंशन कर सकते हो कि ये मेरे लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है सर, आप इस पर वीडियो पहले बना दो, तो वो भी हो सकता है अगर आप कमेंट बॉक्स में ये मेंशन कर दें। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक हम्बली रिक्वेस्ट है, अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बगल में आपको एक बेल आइकन मिल जाएगा, उसको आप प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इस बेल आइकन को दबाने से आपको जो भी न्यू वीडियो अपलोड किए जाएंगे इस चैनल पे उसके अपडेट्स जो है मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैंने बताया कि आज के इस वीडियो में हम लोग पेंक के अपरदन चक्र के मॉडल को पूरी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। तो ये पूरी तरह से जो है डेविस के अपरदन चक्र के जो थोड़ा सा अपोजिट्स है, बाकी इन्होंने जो है अपने मॉडल को पांच भागों में जो है विभक्त किया है और उसमें पूरी तरह से बताने का प्रयास किया कि किस प्रकार से अपरदन का प्रोसेस जो है कंप्लीट होता है। थोड़ी सी कुछ कमियां थी डेविस के अपरदन चक्र के मॉडल में, उसको इन्होंने जो है संशोधित किया है, मतलब अपने मॉडल में जो है उसको थोड़ा सा सही करके रिप्रेजेंट किया है। एक बात मैं, एक खास बात मैं बताना चाहूँगा कि जो पेंक महोदय हैं वो एक जर्मन भूगोलवेत्ता थे और इन्होंने जो है अपने मॉडल की जो भी थ्योरी, जो भी लिखी, जो भी कुछ लिखा इसके बारे में, मॉडल के बारे में, तो वो जर्मन भाषा में लिखा। और अमेरिकी भूगोलवेत्ताओं ने क्या किया कि इनकी आलोचना करने लगे, मतलब कुछ गलत मतलब निकाला इनके इस मॉडल का, यानी गलत बताने लगे, क्योंकि इन्होंने डेविस के जो है अपरदन चक्र के मॉडल की आलोचना की थी। फिर उसके बाद जो है इन्होंने अपने अपरदन चक्र के मॉडल को प्रस्तुत किया था, लेकिन इन्होंने जर्मन लैंग्वेज में इसके बारे में लिखा था। इसके वजह से जो है अमेरिकी ज्योग्राफर थे, इनके इस मॉडल्स को पूरा अपने मतलब गलत सलत रूप के गलत तरीके से जो है उसका व्याख्या किया इंग्लिश लैंग्वेज में। तो थोड़ी सी प्रॉब्लम स्टार्टिंग में हुई, लेकिन इनका जो मॉडल है पूरी तरह से ऑथेंटिक है। तो इसको आज पूरा डिटेल में हम चर्चा करेंगे। तो स्टार्टिंग में आप देख सकते हैं कि पेंक की अपरदन चक्र संकल्पना का ग्राफ द्वारा प्रदर्शन इस ग्राफ के ऊपरी वक्र, यानी कि नीचे मैंने एक ग्राफ लिया है, उसके माध्यम से जो है किस प्रकार से पांच भागों में जो अपरदन चक्र का प्रोसेस कंप्लीट होता है उसको पूरा हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसमें आगे दिया गया है कि अधिकतम औसत ऊंचाई को प्रदर्शित करता है और निचला वक्र जो है घाटी के तली औसत ऊंचाई को प्रदर्शित करता है। इस पूरे चक्र को जो है पांच भागों में बांटा गया है, जिसको मैंने बताया कि पेंक महोदय ने जो है अपने इस मॉडल को या इस संकल्पना को पांच भागों में डिवाइड करके बताया कि किस प्रकार से जो है अपरदन चक्र का जो पूरा कार्य है संपन्न होता है। तो आइए देख लेते हैं पहले भाग से, यानी कि पहली अवस्था से लेके पांचवी अवस्था तक हम पूरा डिटेल में समझने का प्रयास करेंगे। तो इसमें हम लोग पहली दशा या पहली अवस्था के बारे में देख लेते हैं। तो इसमें साथ ही साथ मैं डेविस के जो प्रथम अवस्था है उसके बारे में भी जो इसके साथ कंपेयर करता चलूँगा कि किस प्रकार से उन्होंने बताया है अपने अपरदन चक्र के मॉडल में कि कैसे प्रोसेस कंप्लीट होता है और पेंक महोदय का किस प्रकार से है। तो इस दशा में जब प्राइम प्राइमर रम्स यानी कि जो स्थल खंड होता है उसका उत्थान होता है और उसके साथ अपरदन शुरू हो जाता है। जबकि डेविस महोदय ने अपने प्रथम स्टेज या प्रथम भाग में यह कहा है कि स्थलखंड का जो है पहली अवस्था में उत्थान होता है, अपरदन का कोई कार्य नहीं होता है। उत्थान होता है जो अल्पकालिक होता है लेकिन तीव्र गति से होता है, उनका ये कहना था प्रथम स्टेज में। जबकि पेंक महोदय बता रहे हैं कि स्थलखंड का जो है उत्थान होता है प्रथम अवस्था में और उसके साथ साथ जो है अपरदन कार्य भी चालू हो जाते हैं। तो अपरदन की अपेक्षा उत्थान अधिक होता है। बस इन्होंने ये बताया कि अपरदन के कंपैरिजन या उसकी अपेक्षा जो है उत्थान जो है अधिक तेजी से होता है। अतः स्थलखंड की ऊंचाई तथा उच्चावच दोनों में वृद्धि होती है, यानी कि जो स्थलखंड है उसके ऊंचाई में वृद्धि होती है, चाहे आप उच्चावच कह लें, उसमें जो है निरंतर वृद्धि होती है। लेकिन अपरदन का कार्य स्टार्ट हो जाता है प्रथम अवस्था से, थोड़ा ही अपरदन होता है लेकिन अपरदन का प्रोसेस चालू हो जाता है। आइए देखते हैं दूसरी अवस्था को, यानी कि दूसरी दशा को। तो दूसरी दशा को देख लेते हैं हम लोग, दूसरी दशा में किस प्रकार से कार्य संपन्न होता है। तो इस दशा में घाटियों के चौड़ी होने से दोनों या दो नदियों के बीच की भूमि नुकीली हो जाती है। यानी कि आप देख सकते हैं कि इस प्रकार का आप इस स्थलखंड है दो, और इसके बीच से नदी आपका बह रही है, लेकिन नदी जो है इसको चौड़ा कर रही है अपने मार्ग को, तो ये थोड़ा सा पतला हो जाएगा आपका और यहाँ पे ऐसे, ठीक है। तो अब क्या होगा कि ये जो स्थलखंड का भाग है ये नुकीला होता जाएगा जिस प्रकार से नदी अपने आप को चौड़ा करेगी। आगे इसमें देख सकते हैं कि और घाटी तथा ऊपर की चोटियाँ दोनों में कटाव की दर एक होने के कारण उच्चावच में विशेष अंतर नहीं होता, किंतु उत्थान की दर अपरदन की दर से अधिक होने के कारण निरपेक्ष ऊंचाई बढ़ती रहती है। यानी कि इस प्रोसेस में, यानी कि सेकेंड स्टेज में जो है आपका उत्थान की दर अपरदन के दर से जो है ज़्यादा होती है, जिसके वजह से कुछ ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलता है। तो आइए तीसरी दशा को देख लेते हैं। तो तीसरी दशा में बताया जा रहा है पेंक महोदय के द्वारा, इस दशा में भी स्थलखंड का उत्थान सक्रिय रहता है और उत्थान के प्रभाव से नदियों के नीचे का कटान जारी रहता है। यानी कि उत्थान हो रहा है जिसके कारण से नदी जो है नीचे की तरफ अपना कटान कर रही है और अपने आप को चौड़ा कर रही है। इस अवस्था में अपरदन की दर उत्थान की दर के समान हो जाती है, यानी कि अब दोनों इक्वल हो चुके हैं। जिस जिस स्पीड के साथ जो है उत्थान हो रहा है उसी स्पीड के साथ जो क्या हो रहा है, अपरदन का कार्य भी हो रहा है। अतः निरपेक्ष ऊंचाई तथा उच्चावच दोनों स्थिर रहते हैं। और चौथी दशा में सॉरी चौथी दशा के प्रारंभ में उत्थान समाप्त हो जाता है। यानी कि चौथे स्टेज में जब आ, आता है ये अपरदन का प्रोसेस, तो उसमें क्या होता है कि उत्थान में कमी आने लगती है, यानी उत्थान पूरी तरह से रुक जाता है और अपरदन का प्रोसेस जो है पूरी तरह से चालू रहता है। तो इसमें आगे आप देख सकते हैं कि इस दशा के प्रारंभ में उत्थान समाप्त हो जाता है, पर अपरदन दोनों वक्रों पर सक्रिय रहता है। दोनों वक्रों यानी कि ये जो ऊपर का भाग है आपका, ये देख सकते हैं ऊपर का, यहाँ पर अपरदन पूरी तरह से चालू है, पूरी तरह से अपरदन का कार्य चालू है जब तक कि ये पूरी तरह से समतल ना हो जाए। तो आइए देख लेते हैं चौथी अवस्था के बारे में। तो हम लोग चौथी अवस्था को देख लेते हैं, चौथी अवस्था या चौथी दशा को। तो चौथी दशा के प्रारंभ में उत्थान समाप्त हो जाता है, यानी कि चौथे स्टेज में जो है पेंक महोदय के अनुसार उत्थान का कार्य जो है पूरी तरह से बंद हो जाता है, पर अपरदन दोनों वक्रों के ऊपर सक्रिय रहता है। यानी कि ये दोनों वक्र आपके हैं, इस पे अपरदन का कार्य जो है पूरी तरह से सक्रिय रहता है। आगे अगर इसमें देखें तो अपरदन में वृद्धि के कारण ऊंचाई में ह्रास होता है, यानी कि अपरदन जब तेजी के साथ होता है तो इन वक्रों के ऊंचाई में क्या होता है, ह्रास होता है या कमी आती है, किंतु उच्चावच स्थिर रहते हैं, अर्थात दोनों वक्र एक दूसरे के समानांतर रहते हैं, यानी कि दोनों तरफ से जो है बराबर अपरदन का कार्य हो रहा है, यानी कि बराबर जो है इसकी ऊंचाई घट रही है, जिसके वजह से इसमें स्थिरता दिखाई देती है, यानी समांतर। तो ये चौथी दशा थी। अब देखेंगे हम पेंक, तो हम अंतिम अवस्था को देख लेते हैं। पेंक के स्थल रूप विकास मॉडल की जो है ये अंतिम अवस्था है। तो इस दशा में जो है घाटियों का नीचे की ओर कटना धीमा पड़ जाता है और घाटियों में पार्श्विक कटाव अधिक होता है। यानी कि आप देख सकते हैं, इस डायग्राम के माध्यम से समझ सकते हैं कि अब इसके तली में नीचे कटाव जो है पूरी तरह से कम हो जाता है पांचवी अवस्था में, और पार्श्विक कटाव ज़्यादा होता है, यानी कि चौड़ा होने लगता है। यहाँ पे साइड से कटाव ज़्यादा होने लगता है, नदी चौड़ा होने लगती है अपने आप में। फिर उसके बाद जल विभाजक, यानी कि आप देखते हैं नदी के बीच में, जैसे मान लीजिए ये नदी, इसके बीच में छोटे-छोटे जल विभाजक होते हैं, तो ये भी क्या करते हैं, ये भी पानी के बहाव से घिस के जो है छोटे होने लगते हैं।
आगे आप देख सकते हैं कि जल विभाजक की चोटियाँ तथा कटक घिसकर गोलाकार हो जाते हैं, यानी कि पानी के बहाव से जो है ये आकृति जो है, यानी कि ये चोटियाँ और कटक घिसकर गोलाकार हो जाते हैं और उनकी ऊंचाई भी कम हो जाती है। जब इनका कटाव होगा तो ऊंचाई जाहिर सी बात है कम होगी। अतः निरपेक्ष ऊंचाई तथा उच्चावच दोनों में ह्रास होता है, यानी कि इस अवस्था में उच्चावच में जो है पूरी तरह से ह्रास होता है, यानी कि जो उठा हुआ जो आपका स्थलखंड है पूरी तरह से अपरदित होने लगता है। और आगे इसमें बात करें तो उच्चावच केवल प्रथम दशा में बढ़ता है, दूसरी, तीसरी तथा चौथी दशाओं में स्थिर रहता है। उच्चावच क्या होता है, प्रथम दशा में ही आपका ज़्यादातर बढ़ता है, फिर दूसरी और तीसरी और चौथी दशा में या स्थिति में ये पूरी तरह से स्थिर रहता है पेंक महोदय के अनुसार, और अंतिम दशा में घटने लगता है, यानी कि ये जो पांचवी अवस्था है यहाँ पर ऊंचाई में निरंतर कमी आने लगती है। ठीक है, अब कोई भी उच्चावच में बढ़ोतरी नहीं होती है, पूरी तरह से कमी आने लगती है। तो ये पांचवी अवस्था थी। आगे इसको देख लेते हैं। आगे इसमें पेंक महोदय बताते हैं कि पेंक के अनुसार स्थल रूपों का निर्माण ढालों से होता है, यानी कि जो भी स्थल रूप आप देखते हैं उसका निर्माण किन से होता है, जो स्लोप होता है आपका। और ढालों का रूप अपरदन की तीव्रता पर निर्भर करता है, यानी कि ढाल का कैसा स्वरूप होगा, तीव्र होगा, मंद होगा, ये जो है अपरदन की तीव्रता पर निर्भर करता है। तथा अपरदन की तीव्रता उत्थान की प्रकृति पर नियंत्रित होती है, यानी कि किस प्रकार से उत्थान हो रहा है, अपरदन पूरी तरह से उस पर डिपेंड करता है कि कितना तेज अपरदन होगा, उत्थान की प्रक्रिया पे पूरी तरह से ये डिपेंडेंट रहता है। जब तीव्र उत्थान की अवस्था में अपरदन की तीव्रता अधिक रहती है तो घाटियों के ढाल उत्तल होते हैं। इसके विपरीत जब अपरदन की तीव्रता कम रहती है तो घाटियों के ढाल अवतल होते हैं, यानी कि कम ढाल होते हैं इसमें। और जब अपरदन की तीव्रता स्थिर रहती है तो ढाल सम हो जाता है, यानी कि बराबर पूरी तरह से ढाल होता है, यानी कि उत्थान जितने तेजी के साथ होगा अपरदन भी उतने तेजी के साथ होगा और ढाल भी जो है तीव्र रहेगा। अगर अप, उत्थान जो है मंद हो जाता है, धीरे धीरे गति से होता है, तो अपरदन की गति भी मंद हो जाती है, जिसकी वजह से ढाल जो है मंद हो जाएंगे। और लास्ट में अगर अपरदन का प्रोसेस एकदम नहीं होगा तो पूरी तरह से ये क्या होगा, ढाल सम हो जाएगा। तो ये पेंक के स्थल रूप विकास मॉडल के बारे में हम लोगों ने पूरी तरह से चर्चा की कि किस प्रकार से स्थल रूप का जो है पूरी तरह से डेवलपमेंट होता है। तो इसको थोड़ा सा एक ग्राफ के माध्यम से और भी डिटेल में समझने का प्रयास करेंगे और लास्ट में मैं आपको एक या दो लाइन में आपको डिफाइन करके बताऊंगा कि डेविस और पेंक के मॉडल में क्या अंतर था। तो आइए देख लेते हैं। अगर आपने अभी तक पेंक के अपरदन चक्र के मॉडल को या स्थल रूप विकास के मॉडल को अभी तक नहीं समझ पाया हो तो आप इस ग्राफ के माध्यम से बहुत ही ईजी वे में समझ जाएंगे। मैं बताने का प्रयास करूंगा। जैसे आपको पता है कि पेंक ने जो है अपने इस मॉडल को जो है पांच भागों में डिवाइड किया है या पांच अवस्थाओं में बांटा है। तो फर्स्ट स्टेज को आप देख सकते हैं, ये फर्स्ट स्टेज है। यहाँ पे क्या होता है, उत्थान होता है। उत्थान क्या होता है, तीव्र गति के साथ होता है। पहले स्टेज में मैक्सिमम उत्थान होता है, लेकिन इसके साथ साथ क्या होता है, अपरदन का कार्य भी चालू हो जाता है। धीरे धीरे ही अपरदन होता है, लेकिन उसका कार्य चालू हो जाता है उत्थान के साथ ही।
लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा और तीसरा और चौथा ये अवस्था जो है आपका, इसमें क्या होता है कि उत्थान जो है सम रहता है, यानी कि उत्थान में जो है बढ़ोतरी नहीं होती है, उत्थान बराबर रहता है, रुक जाता है उत्थान होना, लेकिन अपरदन का कार्य चालू होता है। लेकिन अपरदन कहाँ होता है? इसके तली में, घाटी के तली में। यहाँ दो पहाड़ है तो ये नीचे जो घाटी है इसके तली में अपरदन होता है मैक्सिमम, ये तीन अवस्थाओं में, दूसरा और तीसरे स्टेज में। लेकिन आप यहाँ पांचवें स्टेज या पांचवें अवस्था में देख सकते हैं कि उत्थान जो है पूरी तरह से खत्म हो जाता है, यानी उत्थान होता नहीं है। अब नदी जो है तली की अपेक्षा साइड यानी पार्श्विक यानी कि इसकी चौड़ाई यानी अपनी चौड़ाई बढ़ा रही है, ठीक है, तो कटान जो है साइड से होने लगता है। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से नदी चौड़ी होती गई है यहाँ पे, और अंतिम में छोटे-छोटे जो है आपके इंसेलबर्ग जो और छोटे-छोटे आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं ये बच जाते हैं, और अंत में आपको ये एक मैदान भाग पेनीप्लेन जिसको बोला गया है, इस पूरा पूरी तरह से ये बन जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस है इनका, इस ग्राफ के माध्यम से बहुत ही ईजी वे में आप समझ सकते हैं। फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, उत्थान होता है, लेकिन अपरदन की गति जो होती है बहुत ही धीरे होती है। दूसरे और तीसरे और चौथे स्टेज में क्या होता है, यहाँ पे उत्थान पूरी तरह से रुक जाता है, कमी नहीं होती है लेकिन रुक जाता है, और नदी क्या करती है, अपने घाटी में यानी कि दो जो चोटियाँ हैं वक्र हैं उनके घाटी के तली में अपरदन करती है। लेकिन पांचवी अवस्था में उत्थान में कमी आने लगती है, यानी कि अपरदन के कारण उत्थान में ह्रास होने लगता है, जो उठा हुआ स्थलखंड वाला भाग है वो नीचे होने लगता है, और नदी क्या करती है, अपने आप को चौड़ा करने लगती है, ठीक है। चौड़ा करते करते ये पूरी तरह से एक समतल मैदान का निर्माण कर देगी। इसके बीच में जो छोटे-छोटे भाग दिखाई देते हैं वो आपके इंडम्स होते हैं, इंसेलबर्ग होते हैं, तो इस टाइप में आपके होते हैं, तो आप यहाँ से समझ सकते हैं। तो ये पूरी तरह से पांच अवस्थाओं में किस प्रकार से पेंक महोदय ने जो है अपने मॉडल को स्पष्ट करने का प्रयास किया, आप इसको देख रहे थे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि डेविस और पेंक के मॉडल में क्या अंतर है। तो डेविस ने पहला तो अंतर यह है कि डेविस ने बताया कि उत्थान का प्रोसेस जो है अल्पकालिक होता है और तीव्र गति के साथ होता है, और बस उत्थान ही होता है पहली अवस्था में। उत्थान पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद जो है अपरदन का कार्य चालू होता है। बट पेंक महोदय ने बताया कि उत्थान के साथ जो है धीरे-धीरे जो है अपरदन का कार्य भी चालू हो जाता है। ऐसा नहीं है कि उत्थान पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा तो आपका अपरदन का कार्य चालू होगा। जैसा कि मैंने आपको डेविस के, डेविस के मॉडल वाले वीडियो में मैंने आपको क्लियर बताया था कि एक छोटा सा उदाहरण देके बताया था कि आप मान लीजिए रेत एक जगह इकट्ठा कर रहे हैं, एक जगह बाउंस कर रहे हैं रेत यहाँ इस प्रकार से, तो आप ऐसा थोड़ा नहीं कि रेत आप पूरा एकदम बढ़िया से उसको कवर करके ऊपर तक उठा लेंगे तभी जो है हवा उसको उड़ा के ले जाएगी। यानी आपने एक जो किसी पॉट से आपने वहाँ पे रखा रेत और फिर वहाँ हवा नहीं चलेगी, ऐसा नहीं, हवा थोड़ी थोड़े उसके कण जो है रेत के उठा ले जाएगी। ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से आप रेत को इतना बड़ा टीला बना लेंगे तभी जाके वो उठा के ले जाएगी, तो ऐसा नहीं है। यानी कि आप उत्थान स्टार्ट होने से ही जो है अपरदन का कार्य चालू हो जाता है, धीरे ही होगा लेकिन चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा अंतर था, इसलिए इनके मॉडल में थोड़ा सा ये इसको देखकर आलोचना की जाती है डेविस की। लेकिन पेंक में जो है इसी को संशोधित करके इन्होंने इसको रिप्रेजेंट करने का प्रयास किया। तो ये खास अंतर था इनके मॉडल में। और खास अंतर कि वो तीन भागों में उन्होंने डिवाइड किया था अपने पूरे प्रोसेस को समझाने के लिए, जबकि इन्होंने पांच भागों में पूरी तरह से डिवाइड किया है। किस लिए? पेंक के जो स्थल रूप का विकास मॉडल है उसको पूरी तरह से स्पष्ट करने के लिए कि इन स्थल रूपों का निर्माण किस प्रकार से होता है, विकास किस प्रकार से होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस ग्राफ के माध्यम से बहुत ही अच्छे से आ, समझ में आ गया होगा। उम्मीद करता हूँ अगर नहीं समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी कोई भी क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन उठता हो आपको इससे संबंधित इस टॉपिक से, तो आप पूछ सकते हैं। अगर मुझे ना पता हो, डिटेल में नहीं समझ में आया, तो भी मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा, चाहे किसी भी माध्यम से बताने का मुझे प्रयास करना हो। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर किया करिए और वीडियो को शेयर करें मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो से लाभ मिल सके। क्योंकि आप जानते हैं कि जो भी कुछ मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ सभी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, उसका कोई चार्ज नहीं होता। मेरा बस प्रयास है कि आपकी किस प्रकार से मदद की जा सके, चाहे किसी प्रकार से हो। कोई ज़रूरी नहीं कि मदद फाइनेंशियली की जाती है, मदद हर तरीके से की जा सकती है। तो उसी तरह का आ, मेरा कार्य है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसका भरपूर लाभ उठाएंगे। और जो भी सिचुएशन चल रही है अपने देश में वायरस को लेकर, तो उसके लिए जो भी सतर्कता गवर्नमेंट के द्वारा निर्देश दिए जा रहे हैं, आप उसका जो है थोड़ा सा फॉलो करें, क्योंकि ज़रूरी है। अगर ये वायरस पूरी तरह से अगर फैल गया तो बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी हम सभी के लिए, आपके परिवार के लिए और पूरे देश के लिए। तो आप थोड़ी से सतर्क रहें, घरों से बाहर कम निकलें, ज़रूरी हो तभी निकलें। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे फेक न्यूज़ भी दिए जाते हैं, लोग थोड़ा सा भयभीत हो जाते हैं उन समाचार को सुनने के बाद। तो छोड़िए, वो खैर अलग टॉपिक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।